दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग Richard Steele का एक फेमस ऐसे डिस्कस करेंगे जिसका नाम है the Spectators Club. इसमें छह मेंबर्स के बारे में बताया Spectator Club में कौन कौन से छह मेंबर्स हैं, जिनमें से दो के नाम इन्होंने नहीं बताए, बाकी चार के नाम हैं, जिसमें सर रॉजर कावर्ली भी है, जिनके बारे में हमने पहले पढ़ लिया है सर रॉजर एट चर्च नाम के ऐसे के अंदर। तो इस वीडियो में मैं आपको इन छह कैरेक्टर्स के बारे में बताऊंगा डिटेल से, पूरा ऐसे लाइन टू लाइन ट्रांसलेटेड है दोस्तों। शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
तो दोस्तों, हमारे जो राइटर है Richard Steele, उन्होंने छह कैरेक्टर्स के बारे में बताया। उन्होंने एक क्लब बनाया the Spectators Club, उसके अंदर छह कैरेक्टर्स हैं, आपको छह के छह नाम याद कर लेने चाहिए। सर रॉजर डी कावर्ली, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। फिर उसके बाद एक बेनाम लॉयर, दोस्तों इनका नाम नहीं बताया, बस एक लॉयर के बारे में बताया। तीसरे नंबर का कैरेक्टर है सर एंड्रयू फ्रीपॉट, जो एक व्यापारी है। चौथा कैरेक्टर है कैप्टन सेंट्री, जो कि जहाज़ में कप्तान था। फिर उसके बाद will honeycomb, एक अधेड़ उम्र का रंगीन आदमी है, सबके बारे में बताऊंगा। फिर छठे नंबर का कैरेक्टर है जिसका नाम नहीं बताया, एक क्लर्जी मैन है जो शारीरिक रूप से थोड़ा कमज़ोर है। अब मैं सबके बारे में एक एक करके आपको बताता हूँ ताकि आपको इनके कैरेक्टर्स के बारे में पता चल जाए। देखो दोस्तों, Spectator Club जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट पीरियोडिकल था उस टाइम का, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और इसके अंदर जितने भी कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस किए हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। तो सबसे पहला और इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है जो कि वॉस्टरशायर नाम की जगह से है, सर रॉजर डी कावर्ली। दोस्तों ये सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है इस क्लब का, इसी के नाम से कावर्ली पेपर्स चलते थे। Richard Steele बोलते हैं कि इस बंदे के जो ग्रैंडफादर थे उन्होंने एक टाइप का गांव का डांस इन्वेंट किया था। सर रॉजर वैसे तो एक सनकी आदमी है, लेकिन इनकी सनक लोगों को परेशान नहीं करती। ये सोबो स्क्वायर नाम की जगह पर रहते हैं और अभी तक इन्होंने शादी नहीं की, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि उन्हें किसी लड़की ने काफ़ी पहले ठुकरा दिया था। लड़की नहीं थी एक्चुअली, औरत थी, एक विधवा औरत थी। ऐसा कहा जाता है कि इस इंसिडेंट से पहले ये काफ़ी गर्म मिजाज के आदमी थे। रात के टाइम पर लॉर्ड रॉचेस्टर के साथ में और जॉर्ज ईथरेज के साथ में खाना खाते थे। इन्होंने एक लड़ाई भी लड़ी थी और कॉफ़ी हाउस में एक आदमी को लात भी मार दी। लेकिन उस विडो के ठुकराए जाने के बाद से ये थोड़े सीरियस से हो गए, लोगों से अच्छा बिहेवियर रखने लगे, काफ़ी अच्छे मिजाज के आदमी हो गए। इन चीज़ों को इन्होंने ओवरकम तो कर लिया, लेकिन कभी अपने ड्रेसिंग सेंस पर ध्यान नहीं दिया उस दिन के बाद से। कहने का मतलब अब फैशन में इनका कोई खास इंटरेस्ट नहीं रहा। ऐसे रखें भी किसके लिए, सेम टाइप के जैकेट को पहन रखा है, इतने टाइम तक बारह बार फैशन बदल गया, लेकिन इनका फैशन अभी तक वो का वही है। छप्पन साल का आदमी, खुश मिजाज, दो घर हैं, एक कंट्री में है, एक यहाँ पर है, इंसानियत का आशिक, पूरे टाउन में इज्जत, और क्या चाहिए। जवान लड़कियाँ तो लड़कियाँ, जवान लड़कियाँ तो इनके बिहेवियर को पसंद करती हैं, जवान लड़के भी इनकी रिस्पेक्ट करते हैं। जस्टिस ऑफ the quorum, ये औहदा है इनका जो ये काम करते हैं। कुछ लोग होते हैं ना ऐसे जो रेगुलरली चर्च जाते हैं, तो चर्च जाने का काम भी ये करते हैं। तो फर्स्ट मेंबर का इंट्रोडक्शन हमें मिल गया। अब हम चलते हैं सेकंड मेंबर पे। ये दूसरे मेंबर भी बैचलर ही हैं। Richard Steele ने इनका नाम हमें नहीं बताया। ये इनर टेंपल के मेंबर है। इनर टेंपल जो टेम्स रिवर के किनारे बना हुआ है और वहाँ पर लॉ की पढ़ाई करते हैं। ऐसे तो बड़े समझदार आदमी हैं, लॉ की फ़ील्ड से जुड़े हुए हैं और इन्होंने प्रोफेशन भी अपने फादर की वजह से चुना था, अपनी खुद की चॉइस से नहीं। इनको वहाँ पर लॉ और केसेस की स्टडी करने के लिए रखा गया है। अब शायद ही पूरे स्टेट में कोई और ऐसा आदमी होगा जो इतना पढ़ा लिखा होगा। एरिस्टोटल हो या लॉन्जाइनस, ग्रीक लिटरेचर हो या अभी का लिटरेचर, इन्होंने ठीक से सब कुछ पढ़ रखा है। लेकिन कानूनी एक्सपर्ट जो हैं, लिटलटन और कुक, उनको पढ़ने में इनको ज़ोर आता है। बाप की खुशी के लिए आज भी इस काम में ये उलझे हुए हैं। लिटरेचर जो पढ़ते हैं तो लॉ पढ़ने का टाइम नहीं मिलता, लेकिन बाप को नहीं पता। बाप जब लेटर्स में पट्टा और डिवोर्स के कानूनी सवाल पूछता है तो जवाब इनका साथी देता है, साथी वकील भेजता है और और ये साथी वकील को पैसे दे देते हैं। ऐसे तो स्पीच के मामले में इनको सब कुछ पता है, कुछ भी पूछ लो, लेकिन कोर्ट में रिपोर्ट पेश करने में हालत टाइट हो जाती है भैया की। ये दोस्तों को छोड़कर कोई इनको बेवकूफ़ नहीं मानता, क्योंकि अपने दोस्तों को तो पता ही है ना कि लिटरेचर पढ़कर ये सारी नॉलेज जमा की है इन्होंने। काफ़ी बारीक नॉलेज हो गई है लिटरेचर पढ़ पढ़कर। लिटरेचर को जज करने में इस आदमी का कोई जवाब नहीं है। इवन जब ये थिएटर देखने जाता है ना ये आदमी, तो प्ले देखते वक्त एक्टर्स का प्राइम गोल क्या रहता है कि हमें इस आदमी को खुश करना है। अगर इस आदमी को खुश कर दिया ना तो हमारी एक्टिंग सफल है, हमारा करियर ही सफल है। तो दो कैरेक्टर्स पता चल गए हमको, एक अननोन लॉयर और हमारे कॉवर्ली। तो थर्ड कैरेक्टर है सर एंड्रयू फ्रीपॉट, जो इस क्लब का तीसरा मेंबर है। लंदन का एक बड़ा सफल व्यापारी जो बिना थके काम करता ही रहता है। हर पैसे वाले आदमी की तरह इसका दिमाग भी बहुत तेज है सिर्फ पैसा कमाने में। काफ़ी नॉलेज रखता है ये हर चीज़ के बारे में। पैसे की वजह से इसको इज्जत बहुत मिलती है, लेकिन व्यापार की बहुत अच्छी नॉलेज है कि कैसे तरक्की की जाए। ज़ोर ज़बरदस्ती से व्यापार नहीं होता, इस आदमी का मानना है। व्यापार बड़ा होता है मेहनत से। कंजूसी को लेकर इतनी सारी कोट्स पता है इसको, इतना इतना सारा बड़ा पड़ा है कंजूसी को लेकर इसके दिमाग में। और इसकी फेवरेट कोट कौन सी है? एक पैसा बचाने का मतलब है एक पैसा कमाना। और ये आदमी हमेशा मानता है कि एक पढ़े लिखे स्कॉलर से दोस्ती से तो अच्छा है इंसान एक पहुँचे हुए व्यापारी से दोस्ती रखे, क्योंकि कुछ ना कुछ सीखने तो मिलेगा पैसा कमाने के लिए। उसने अपनी वेल्थ का एक एक पैसा खुद से बनाया इस आदमी ने। ये जो थर्ड कैरेक्टर है ना, ये व्यापारी। और इंग्लैंड को भी रिच बनाने के पैंतरे देता रहता है कि इंग्लैंड को अगर मेरी तरह रिच होना है तो ऐसे करना होगा, वैसे करना होगा। और इंग्लैंड में आने वाला एक जहाज़ ऐसा नहीं है, मतलब इंग्लैंड में पोर्ट्स पर एक भी जहाज़ ऐसा नहीं आता जिसमें इसका हिस्सा ना हो, मतलब इस ये उस जहाज़ का पार्टनर ना हो या पैसा ना लगा रखा हो उस जहाज़ के अंदर। समझ में आ गया इसका कैरेक्टर। अब नेक्स्ट कैरेक्टर की तरफ बढ़ते हैं, ये कैरेक्टर बड़ा दुखी कैरेक्टर है इन सारे कैरेक्टर्स में, कैप्टन सेंट्री, जिसमें हिम्मत है, जज्बा है, समझदारी है, बड़ा मॉडेस्ट आदमी भी है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली एक ऐसा आदमी है जिसे अपना टैलेंट दिखाना नहीं आता। जहाज़ में कप्तान के रूप में काम किया, ये आदमी इतना शातिर नहीं है जो ये खुद को प्रेजेंट कर सके। वैसे लायक तो बहुत होने के बावजूद भी इसे वो जगह नहीं मिली जो ये डिजर्व करता था। तो भी ज़िंदगी को लेकर इसके मन में कोई कड़वाहट नहीं है। देखो, जैसी कंडीशन में ये है ना, वैसे लोग ज़िंदगी को ब्लेम करना शुरू कर देते हैं, आसपास की सिचुएशन को ब्लेम करना शुरू कर देते हैं, लेकिन इसके मन में यहाँ पर Richard Steele बोलते हैं कि आज तक मैंने कोई कड़वाहट फील नहीं की, कभी इस दुनिया के लिए, किस्मत के लिए कोसने वाले शब्द इसके मुंह से कभी नहीं सुने मैंने। और जैसा ये काम करके आया है ना, मतलब कैप्टन था तो लोगों को कमांड देने की आदत थी, लेकिन मैंने ऐसा करते हुए इसे अपनी लाइफ के अंदर कभी किसी को ऐसा करते हुए नहीं देखा कि किसी को कमांड दे रहा हो, ना ही किसी से गलत तरीके की बात की है। तो ये एक कैरेक्टर है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट कैरेक्टर की तरफ, जो एक ऐसा आदमी है, Richard Steele खुद बोलते हैं कि अगर मैं क्लब में एक ऐसा आदमी ना रखूं जो अतरंगी हो तो बड़ी नाइंसाफ़ी होगी। ये वो आदमी है जो अपनी उम्र के हिसाब से तो ढल रहा है, लेकिन अपनी पर्सनैलिटी के हिसाब से उभर रहा है। पर्सनैलिटी को लेके बड़ा अलर्ट है ये आदमी, will Honeycomb. Will Honeycomb बड़ा इजीली लाइफ में इस आदमी को काफ़ी कुछ मिल गया। टाइम ने बस इसके माथे पर थोड़ी सी झुर्रियाँ ड्रॉ की है, बाकी सब परफेक्ट है। बॉडी भी यंग जैसी लगती है, हाइट भी अच्छी खासी है। और इस आदमी का इंटरेस्ट हमेशा से औरतों को इम्प्रेस करना रहा है। पूरी ज़िंदगी कपड़े ऐसे पहने जो स्टाइल से मैच करे, जो ट्रेंड को मैच करे। मतलब एक नंबर का शेड्यूसर है और इसे हर टाइप के फैशन की हिस्ट्री पता है। सिर्फ आदमियों के ही नहीं, औरतों के फैशन की भी पूरी खबर रखता है, बल्कि औरतों के फैशन की ज़्यादा खबर रखता है। इस आदमी की पूरी दुनिया सिर्फ फीमेल इंटरेस्ट से भरी पड़ी है। तो ये एक कैरेक्टर है। अब हम बात करते हैं लास्ट कैरेक्टर की। Richard Steele बोलते हैं कि ये जो लास्ट कैरेक्टर है ये हमें कभी-कभी ही मिलता है, लेकिन जब भी मिलता है मज़ा आ जाता है। ये आदमी एक क्लर्जी मैन है जिसका नाम नहीं बताया, जो हमेशा फिलोसॉफी की बातें करता है। हालांकि सब कुछ ठीक है इस आदमी में, लेकिन बॉडी बड़ी कमज़ोर है इसकी, फिजिकली वीक है, काम नहीं कर सकता, फिजिकल वर्क नहीं कर सकता, इसलिए ये ऐसा ही काम करता है। मतलब क्लर्जीमैन है लेकिन वो वही काम करता है जो लॉयर्स में एडवाइज़र का काम करते हैं ना कुछ लोग, वैसे ही लॉयर्स के बीच में जो एडवाइज़र का काम करते हैं लेकिन केस लड़ने के लिए, जिरह करने के लिए नहीं जाते, वैसा ही काम करता है। लेकिन इसके दिमाग की स्ट्रेंथ ऐसी है कि इसके फॉलोअर्स बहुत सारे बन गए। Richard Steele ऐसा बोलते हैं कि इस आदमी से हम उम्मीद करते हैं कि जब भी वो हमारे बीच में आएगा किसी ना किसी रिलीजियस सब्जेक्ट पर ही बोलेगा।
वो रिलीजियस सब्जेक्ट पर ऐसे बोलता है जैसे दुनिया की बाकी सारी चीज़ों में इसका इंटरेस्ट ही ना हो। तो ये कुछ कैरेक्टर्स हैं, छह कैरेक्टर्स हैं यहाँ पर Richard Steele ने बताए Spectator Club के। आपको इन सब के नाम याद रखने होंगे, कौन क्या करता है ये ध्यान में रखना होगा और किन किन के नाम यहाँ पर नहीं बताएं ये भी ध्यान रखना होगा। दो कैरेक्टर्स हैं जिनके नाम नहीं बताएं, एक तो लॉयर है, एक क्लर्जीमैन है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ हेल्प ज़रूर मिली होगी। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये ऐसे समझ में आया होगा। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।